प्रगति और विकास का,
आस और विश्वास का,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण,
जन जन के जीवन की खुशहाली का दर्पण।
ये है KRISHI DARSHAN,
ये है KRISHI DARSHAN,
ये है KRISHI DARSHAN.
किसान भाइयों नमस्कार। कृषि दर्शन कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। किसान भाइयों, हम सब जानते हैं आजकल प्रदेश में गर्मी का दौर चल रहा है। ऐसे में जो किसान भाई पशुपालन करते हैं वो इस समय अपने पशुओं की विशेष देखभाल करें, नहीं तो पशु लू का शिकार हो सकते हैं और ऐसे में आपको बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। और आइए बात करते हैं आज आपके लिए क्या खास है। किसान साथियों, आज हम आपको GOPALAN VIBHAG की चल रही योजनाएं और गो संरक्षण के लिए क्या-क्या कार्य किए जा रहे हैं इसके बारे में जानकारी देंगे। लेकिन इससे पहले देखते हैं खबरें खेती की।
किसान भाइयों नमस्कार, खबरें खेती की में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं खेती से जुड़ी आज की कुछ खास खबरें।
किसानों के लिए बीज बिक्री केंद्र हुआ स्थापित। प्रदेश के सूखा प्रभावित जिलों में खुलेंगे चारा डिपो। प्रदेश में कपास बुआई ने पकड़ा जोर। खरबूजे की खेती से दो गुना हुई आमदनी और किसान भाई बैंगन को बचाएँ हरा तेला कीट से।
किसानों को खरीफ फसलों के उन्नत एवं गुणवत्तापूर्ण बीज उपलब्ध करवाने के लिए कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर ने बीज बिक्री केंद्र की स्थापना की है।
प्रदेश में अगले महीने से खरीफ फसलों की बुआई शुरू होने का अनुमान है। इन दिनों किसान खेतों में खाद बिखेरने का काम कर रहे हैं। खरीफ बुआई की तैयारियों के बीच कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर ने बीज बिक्री केंद्र शुरू किया है। विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर आरपी सिंह ने फीता काटकर इस केंद्र का शुभारंभ किया। इस मौके पर आयोजित कार्यक्रम में कुलपति डॉक्टर आरपी सिंह ने कहा कि विश्वविद्यालय के पास पर्याप्त उन्नत किस्मों का बीज उपलब्ध है। किसान जब चाहें बीज की खरीद कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि बिहार और झारखंड में भी विश्वविद्यालय के द्वारा पैदा किए जाने वाले बीजों की अच्छी मांग देखने को मिली है। उन्होंने बताया कि विश्वविद्यालय पहले आओ पहले पाओ के आधार पर किसानों को खरीफ फसलों का बीज उपलब्ध करवाएगा। अनुसंधान निदेशक डॉक्टर पी एस शेखावत ने किसानों को बताया कि कैसे उन्नत बीज से पैदावार बढ़ाई जा सकती है। कार्यक्रम को विश्वविद्यालय के अतिरिक्त निदेशक ने संबोधित करते हुए कहा कि बीज कृषि का आधार है। फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए किसानों को नए बीजों का उपयोग करना चाहिए। उन्होंने बताया कि बीज बिक्री केंद्र पर मूंग की तीन, मोठ की चार और ग्वार की तीन किस्मों के बीज पाँच किलो, बीस किलो और चालीस किलो की पैकिंग में उपलब्ध कराए जा रहे हैं।
राजस्थान सरकार ने सूखा प्रभावित जिलों के पशुपालकों को राहत दी है। चारा आपूर्ति के लिए एक सौ अट्ठानवे चारा डिपो खोले गए हैं।
कम बारिश के चलते जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, बीकानेर, पाली आदि जिलों को सरकार ने सूखाग्रस्त घोषित किया हुआ है। इन जिलों में सूखे के चलते फसलों की पैदावार नहीं हो पाई थी। इस कारण इन दिनों पशुपालकों के सामने चारे की किल्लत बनी हुई है। सूखा चारा महंगे दामों पर बिक्री हो रहा है। इस स्थिति को देखते हुए राज्य आपदा प्रबंधन विभाग ने चारा डिपो के साथ पशु स्वास्थ्य शिविर को भी मंजूरी प्रदान की है। राज्य के आपदा प्रबंधन और सहायता विभाग के मंत्री गोविंद राम मेघवाल ने बताया कि पशुपालकों को चारे की कमी नहीं आने दी जाएगी। आपदा की इस घड़ी में सरकार पशुपालकों के साथ खड़ी है। उन्होंने बताया कि सरकार ने पशुपालकों के लिए जैसलमेर में 738, बाड़मेर में दो सौ छियासी, जोधपुर में तीन और पाली में दो पशु शिविर स्वीकृत किए हैं। वहीं चारे की समस्या से पशुपालकों को निजात दिलाने के लिए बाड़मेर में उनचास, बीकानेर में चौवालीस, जोधपुर में उनतालीस और पाली में छियासठ कुल एक सौ अट्ठानवे चारा डिपो मंजूर किए हैं। उन्होंने बताया कि राज्य में चारे की कालाबाजारी रोकने के लिए सभी जिला कलेक्टर्स को निर्देशित किया गया है। उन्होंने बताया कि गौशालाओं को छोड़कर कोई भी व्यापारी 100 टन से अधिक चारे का भंडारण नहीं कर सकेगा। श्री मेघवाल ने बताया कि चारे की आपूर्ति सुचारू बनाए रखने के लिए सरकार ने मध्य प्रदेश, हरियाणा और पंजाब में टीमें भिजवाई है। मध्य प्रदेश और हरियाणा से आने वाले चारे को राजस्थान में निर्बाध रूप से आने के लिए पत्र लिखा गया है।
तापमान में कमी के बाद प्रदेश में कपास बुआई ने जोर पकड़ा है। करीब डेढ़ लाख हेक्टेयर क्षेत्र में कपास की बुआई हो चुकी है।
श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, बाड़मेर, अलवर, भरतपुर, जयपुर, पाली, भीलवाड़ा आदि जिलों में इन दिनों कपास की बुवाई हो रही है। कृषि विभाग के अधिकारियों का कहना है कि ज़्यादा तापमान के चलते किसान भाई बीटी कपास की बुवाई से डर रहे थे। उन्होंने बताया कि पिछले एक दो दिनों से तापमान में आई गिरावट के बाद कपास के बुवाई क्षेत्र में एकदम से बढ़ोतरी दर्ज हुई है। अब तक डेढ़ लाख हेक्टेयर क्षेत्र में कपास की बुवाई हो चुकी है। विभाग का मानना है कि किसान मानसून का रुख देखने के बाद कपास की बुवाई करते हैं ताकि सिंचाई के लिए परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। उल्लेखनीय है कि इस साल कपास के दामों में तेजी के चलते बुआई का रकबा बढ़ने की संभावना है। पिछले साल साढ़े छह लाख हेक्टेयर क्षेत्र में कपास की बुआई प्रदेश में हुई थी। इन दिनों किसान कपास के साथ साथ जायद फसलों की भी बुआई कर रहे हैं। इन फसलों में जायद मूंग, मूंगफली, ग्वार, बाजरा और सब्जी फसलें शामिल हैं।
कृषि विभाग के आंकड़ों के मुताबिक राज्य में 11,000 हेक्टेयर में मूंग, 1,000 हेक्टेयर में उड़द, 16,000 हेक्टेयर क्षेत्र में मूंगफली और 3,000 हेक्टेयर क्षेत्र में सब्जी फसलों की बुवाई हो चुकी है।
किसान भाइयों, आज हम आपको रूबरू करवा रहे हैं नवाचारी किसान राय सिंह लोधा से। किसान राय सिंह ने खरबूजे की खेती करके अपनी आमदनी बढ़ाई है।
झालावाड़ जिले के जीतापुरा गांव के रहने वाले किसान राय सिंह ने बताया कि पहले आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी। परंपरागत फसलों से मिलने वाली आय से परिवार का खर्च भी नहीं निकल पाता था। कहते हैं ना, एक दिन मेहनत रंग जरूर लाती है। किसान राय सिंह के साथ भी यही हुआ है। दो साल पहले किसान राय सिंह की मुलाकात कृषि वैज्ञानिकों से हुई। उन्होंने राय सिंह को लो टनल तकनीक से खरबूजे की पैदावार के लिए प्रोत्साहित किया। शुरुआत में आधा बीघा क्षेत्र में किसान राय सिंह ने खरबूजे की फसल ली। मुनाफा अच्छा मिला तो इस साल तीन बीघा क्षेत्र में खरबूजे की बुआई की है। इससे राय सिंह को साढ़े तीन लाख रुपए की आय हुई। किसान राय सिंह बताते हैं कि इस फसल से तीन लाख रुपए का शुद्ध लाभ मिला है। उन्होंने बताया कि सिंचाई के लिए मेरे पास ट्यूबवेल है और जल बचत के लिए फव्वारा और ड्रिप का उपयोग कर रहा हूँ। उन्होंने बताया कि एक बीघा क्षेत्र में लहसुन के साथ साथ गोभी और धनिया की फसल भी लेता हूँ। इन फसलों से भी सालाना साठ से सत्तर हजार रुपए की आय मिल जाती है।
किसान भाइयों, बैंगन की फसल को हरा तेला कीट नुकसान पहुंचाता है। उचित रसायनों के छिड़काव से कीट का नियंत्रण संभव है।
बैंगन की फसल में हरा तेला कीट का प्रकोप होने से पौधे के पत्ते छोटे और सिकुड़े हुए नजर आते हैं। पौधों पर बनने वाले फल भी बेडौल हो जाते हैं। गौरतलब है कि हरा तेला रस चूसक कीट है। इसके नियंत्रण के लिए किसान भाई डाईमिथोएट तीस ईसी का एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करें।
किसान भाइयों, खबरें खेती की में आज इतना ही। आप देखते रहिए कृषि दर्शन। नमस्कार।
कार्यक्रम में फिर से आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, हम जानते हैं हमारा प्रदेश पशुपालन में प्रथम स्थान पर है। हमारे यहाँ का किसान भाई खेती के साथ साथ पशुपालन अवश्य करता है और इसके पीछे जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि खेती के साथ साथ किसानों को दूसरी इनकम भी मिलती रहे। इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि जब बात हम गायों की करें तो गायों का प्रबंधन किस प्रकार से किया जाए और गायों का संरक्षण किस प्रकार से किया जाए। इसके बारे में जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ में हैं गोपालन विभाग के डॉक्टर लाल सिंह जी, जो हमें ये बताएं कि गोपालन विभाग की कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं और इसके लिए गो संरक्षण के लिए राजस्थान सरकार क्या-क्या कार्य कर रही है। डॉक्टर साहब, इस कार्यक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है।
नमस्कार किसान भाइयों, नमस्कार।
तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले हमारे किसान भाइयों को ये बताएं कि गोपालन विभाग की कौन-कौन सी योजनाएं चल रही हैं जिसको जानकर किसान भाई लाभ उठा सकते हैं।
गोपालन विभाग का सर्जन जो हमारे पूरा गोवंश है, पूरे राजस्थान में एक सौ उनतालीस लाख गोवंश है, उसके संरक्षण और संवर्धन के लिए इस इसका सर्जन किया गया। और इसमें प्रमुख रूप से जो योजनाएँ चल रही हैं उनमें गौशालाएँ जो हैं, हमारी जो निराश्रित गोवंश है उन को आश्रय देती हैं गौशालाएँ, और उन गौशालाओं को लगातार उसमें एनिमल्स का संरक्षण वो करते हैं। और ऐसी स्थान जब गोपालक जो हैं और ये हमारे जो गौशाला के संचालक हैं वो इन इनको संरक्षित करते हैं तो वहाँ पे उनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और वो सारी जो गौशालाएँ हैं वो दान पर आधारित थी। बहुत सालों तक वो दानदाताओं के माध्यम से इन गो गोवंश की वो रक्षा करती थी। लेटर एंड सूनर जो है बाद में ये जो है सरकार ने इस और ध्यान दिया और इस विभाग का सर्जन किया कि हम ऐसी गौशालाएँ जो जिनके पास में उतनी क्षमता नहीं है कि उस गोवंश को पाले, तो उनको कुछ मदद जो है, कुछ आर्थिक मदद जो है वो दी जाएगी। तो दो हज़ार सोलह से जो ऐसी गौशालाएँ हैं उनको सरकार ने मदद देना प्रारंभ किया और शुरुआती दौर में उनको तीन महीने की अनुदान दिया जाता था, सोलह रुपया और बत्तीस रुपया के हिसाब से। सोलह रुपया छोटे बच, बच्चे को जो तीन वर्ष तक के हैं उनको सोलह रुपये देते थे, और जो बड़ा गोवंश है जिनको जो तीन वर्ष से ऊपर का है उनको बत्तीस रुपये के हिसाब से उनको राशि दी जाती थी। तो ये तीन महीने का अनुदान देने से उनको थोड़ी सी राहत हुई। उसके बाद ये परिवर्तन हुआ कि भाई इन इनको जो है राशि कम पड़ती है और सोलह रुपये और बत्तीस रुपये से एक पशु का गुजारा जो है वो सही तरीके से नहीं हो पाता, तो, तो राशि बढ़ाई जाए। तो राज्य सरकार ने इस राशि को बढ़ाकर बीस रुपया और चालीस रुपया किया। बीस रुपया छोटे गोवंश के लिए और चालीस रुपया बड़े गोवंश के लिए। तो ये जो राशि है इसको बढ़ाया गया और इसके साथ साथ में बहुत सारे गौशाला संचालकों की बार बार मांग आती रही कि हमारा यहाँ का जो आर्थिक जो सहायता दी जा रही है वो तीन महीने की बहुत कम है, इसको बढ़ाकर छः महीने किया जाए। हमारे माननीय मुख्यमंत्री द्वारा ये घोषणा की गई कि हम गोवंश को जो आर्थिक मदद दे रहे थे छः महीने की, इसको बढ़ाकर हम नौ महीने की जा रही है। तो ये गौशालाओं को बहुत बड़ा सबल है कि आपको नौ महीने का अनुदान जो है वो एक वर्ष में दिया जाएगा।
डॉक्टर साहब, अभी आपने किसान भाइयों को GOPALAN VIBHAG की चल रही मुख्य योजनाओं के बारे में बताया। हमारे किसान भाई जानकर इससे लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन साथ ही आप ये बताएँ, गोवंश संवर्धन और गो संरक्षण के लिए हमारी राज्य सरकार क्या-क्या कदम उठा रही है?
गोवंश जो हमारा किसान भाई पालता है तो निश्चित रूप से वो उससे कुछ इनकम लेना चाहता है, कुछ ना कुछ उससे आर्थिक लाभ लेना चाहता है। उस आर्थिक लाभ को बढ़ाने के लिए गोवंश की नस्ल का संवर्धन होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर अच्छा उत्पादन होगा, गोवंश अच्छा उत्पादन देगी तभी उसकी आय बढ़ सकती है। अगर उत्पादन कम होगा तो आय निश्चित रूप से किसान की नहीं बढ़ सकती। तो हर व्यक्ति, हर किसान, हर हमारा पशुपालक एक अच्छे गोवंश का आ, को रखना ही चाहता है। तो राज्य सरकार द्वारा इसको विभिन्न योजनाओं के माध्यम से संवर्धन के कार्य को किया जा रहा है। पहले हम संवर्धन करते थे नेचुरल तरीके से कि अच्छे सांडों का वितरण किया जाता था। अच्छे जो नस्लीय सांड होते थे उन नस्लीय सांड को जो है, जो भी पशुपालक जिनकी रिक्वायरमेंट होती थी तो वो हमारे जितने केंद्र हैं जहाँ पे हम बुल का बुल काव्ज को रेज करके और बुल बनाया करते थे, तो वहाँ से वो एक निश्चित पैसा देके वो क्रय कर सकते थे और अपने गांव में और अपने बाड़े में उन बुल्स को द्वारा संवर्धन के काम को कर सकते थे। लेकिन धीरे धीरे राज्य भारत सरकार द्वारा इस योजना पर थोड़ा सा अंकुश लगाया गया और साथ में ये कहा गया कि इसमें बहुत ज़्यादा संवर्धन की गुंजाइशें कम हैं, इसलिए इसको एआई के माध्यम से किया जाए, कृत्रिम गर्भाधान के माध्यम से किया जाए। तो कृत्रिम गर्भाधान जो है वो पूरे राज्य में विभाग द्वारा किया जा रहा है कि हर जितने भी हमारे नस्लीय जो बहुत अच्छे नस्ल के जो सांड होते हैं उन सांडों से वीर्य को जो है फ्रोजन सीमन बनाया जाता है और उस सीमन को जो है से गर्भधारण जो है गौवंश में कराया जाता है। ये हमारी पद्धति बहुत सालों से चल रही है, जिसको हम अपग्रेडेशन का एक माध्यम मानते हैं। इसके साथ साथ अभी जो पिछले वर्ष से शुरू हुआ कि हम आप देख रहे हैं कि नर गोवंश जो है, जैसे जैसे ट्रैक्टर का ज़माना आया तो हमारे नर गोवंश जो हैं, बैलों की जो उपयोगिता है वो धीरे धीरे कम हो रही है। आप देख रहे हैं सड़कों पर बहुत सारे बैल जो हैं आपको नज़र आते हैं। इन बैलों को कम करने के लिए सेक्स सॉर्टेड सीमन को इंट्रोड्यूस किया गया है, उसको लाया गया है और ये बहुत जल्द ही पूरे राज्य में जो सेक्स सॉर्टेड सीमन के माध्यम से जो नस्ल सुधार का कार्य है उसको किया जाएगा। और इससे भी आगे की एक तकनीक है जिसको हम कहते हैं एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी। आप देखेंगे कि जो सेक्स सॉर्टेड सीमन है इसमें जिस भी मादा गोवंश को गर्भित कराएंगे तो मादा गोवंश से भी 50% गुण जो हैं वो अगले ऑफस्प्रिंग जो भी बच्चा पैदा होगा उसमें आएंगे। लेकिन एम्ब्रियो ट्रांसफ़र टेक्नोलॉजी एक ऐसा माध्यम है जिसके कारण हम 100% शुद्ध जो बच्चा है वो एक ही साल में प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम अंडा जो होता है, एग जो है, वो भी अच्छी मादा गोवंश से प्राप्त करते हैं और जो सीमन है वो भी बहुत अच्छे बुल से प्राप्त करके उन दोनों को निषेचन कराकर हम जाइगोट का निर्माण करते हैं, एम्ब्रियो का निर्माण करते हैं। ये एम्ब्रियो जब किसी सेरोगेट मदर में रखते हैं तो उसमें उस मदर का काम सिर्फ इतना है कि वो उसका पालन पोषण करती है और जो एम्ब्रियो ग्रो होके बाहर बच्चा आएगा उसमें जेनेटिक्स जो है, जो उसके जीन आनुवंशिक गुण हैं, वो उन्हीं माता-पिता से आएंगे जिनसे वो अंडा और शुक्राणु लिए गए थे। तो ये बहुत अच्छी तकनीक है जिनके माध्यम से आप अपने गोवंश को संवर्धन कर सकते हैं, अपने गोवंश को बहुत अच्छा बना सकते हैं, जिससे किसान भाइयों को बहुत अच्छा लाभ मिलेगा।
डॉक्टर साहब, हमारे किसान भाइयों को ये बताएं कि जो किसान भाई गौशाला निर्माण करना चाहते हैं उसके लिए किन किन कामों के लिए कितना अनुदान मिलता है और जो अनुदान मिलता है उसकी अधिकतम राशि क्या होती है?
जी, बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया राजेश जी। गौशालाओं को हम तीन तरह से अनुदान देते हैं। एक अनुदान जो है कि हम उसको भरण पोषण का अनुदान देते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि भरण पोषण के लिए 20 रुपया और 40 रुपया 9 महीने के लिए उसको अनुदान के रूप में दिया जाएगा। इसके साथ साथ में जो गौशालाएं छोटी हैं, जिनके पास में बहुत ज़्यादा गोवंश रखने की कैपेसिटी नहीं है, उनकी इतनी क्षमता नहीं है, तो उनके क्षमता निर्माण के लिए भी हम पैसा देते हैं ताकि वो अपने उन गोवंश के लिए शेड बना सकें, उनके लिए पानी का व्यवस्था कर सकें, उनके लिए चारा शेड का निर्माण कर सकें। इस हेतु 10 लाख रुपए का हम प्रोविज़न करते हैं कि 10 लाख रुपया गोवंश को गौशाला को दिया जा सकता है। उसमें 1 लाख रुपया गौशाला को खुद को लगाना होता है और 9 लाख रुपया जो है वो विभाग उनको देता है ताकि वो अपने चारा शेड का या पशु शेड का, पानी की टंकी का, जो भी गोपालक आवास का निर्माण करना चाहे तो वो उनका निर्माण कर सकते हैं। इसके साथ साथ में आपने देखा होगा कि बहुत सारे नर गोवंश आज सड़कों पे हैं, उनके लिए भी राज्य सरकार ने एक बहुत अच्छी योजना को सृजन किया जिसको हम नंदीशाला योजना कहते हैं। जी पहले हमने इसको जिला स्तरीय नंदीशाला योजना बनाई थी, तो ज़िले में हर ज़िले में एक एक नंदीशाला खोली गई थी जिसमें 500 कम से कम नर गोवंश को रखना ज़रूरी था। उसमें उस योजना के अंतर्गत 50 लाख रुपया दिया गया था कि उनको जो आपकी सुविधाएं हैं उन सुविधाओं को सर्जन करने के लिए 50 लाख रुपए का अनुदान दिया गया था। अभी जो प्रत्येक ग्राम पंचायत पे नंदीशाला खोलने की एक और घोषणा राज्य सरकार द्वारा की गई, इस योजना के तहत ये महसूस किया गया कि जितना भी निर्माण कार्य होगा उस सारे निर्माण कार्य का पैसा राज्य सरकार देगी। इसके लिए एक नंदीशाला निर्माण हेतु एक करोड़ सत्तावन लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। जो योजना में लाभ लेना चाहते हैं, जो योजना के अनुसार नंदीशाला खोलना चाहते हैं, वो जैसे ही जिला कलेक्टर जो हैं वो निविदाएं आमंत्रित करते हैं। जो भी कोई संस्था उसको खोलना चाहती है तो वहाँ अपना आवेदन कर सकते हैं और उसके तहत वो अपने इस योजना में नंदीशाला का निर्माण कर सकते हैं, जिन्हें डेढ़ करोड़ रुपया सिर्फ निर्माण कार्य के लिए दिया जा रहा है। बाकी भरण पोषण के लिए अनुदान जो है वो नौ महीने का तो लगातार राज्य सरकार दे ही रही है।
डॉक्टर साहब, आपने हमारे किसान भाइयों को गौशाला निर्माण में मिल रहे अनुदान के बारे में बड़ी अच्छी जानकारी दी, लेकिन साथ ही साथ हम जब देखते हैं कि हम जब भी रोड पे जाते हैं तो बहुत सारी आवारा गोवंश घूमता है, वो बीमार हो जाते हैं, उनका एक्सीडेंट हो जाता है, तो हमारी सरकार स्टे कैटल मैनेजमेंट के तहत क्या-क्या कार्य कर रही है?
बहुत ही मार्मिक क्वेश्चन जो है राजेश जी आपने पूछा, क्योंकि ये आज की ज्वलंत समस्या भी है कि स्ट्रे कैटल को किस तरह से मैनेज किया जाए। आप देख रहे हैं कि जितना भी नर गोवंश है वो ज़्यादातर सड़कों पे आपको नज़र आएगा। मादा गोवंश उसमें मुश्किल से 20 प्रतिशत होंगी, 80 प्रतिशत जो है वो नर गोवंश आपको सड़कों पे नज़र आता है। इसके लिए राज्य सरकार ने पहले जिला स्तरीय नंदीशाला खोली, जिला स्तरीय नंदीशाला के बाद में फिर पंचायत स्तरीय नंदीशालाओं का निर्माण किया जाना शुरू किया। तो इस तरह से सभी जो बाहर घूम रहे जितने भी बुल्लक हैं, नर गोवंश हैं, उनको आश्रय देने के लिए जिला स्तरीय नंदीशाला, पंचायत स्तरीय नंदीशाला का निर्माण किया जा रहा है। इसके साथ साथ में प्रत्येक ग्राम पंचायत में एक करोड़ रुपए की गौशाला खोलने का भी राज्य सरकार द्वारा घोषणा की गई है, ताकि जितना भी हमारा ये गोवंश है जो बाहर सड़कों पे घूम रहा है, जो आ, किसानों को फसलों को नुकसान पहुंचा रहा है, जो एक्सीडेंट का कारण बन रहा है, वो सारे गोवंश जो हैं उनको आश्रय मिल सके, वो भी अपना जीवन सही तरीके से वहाँ पे यापन कर सकें और हम लोग, हमारा समाज भी जो है सुख से उस इस सुख से का सांस ले सके। इस कारण जो है इन पूरे गोवंश को गौशालाओं में रखने का प्रबंध जो है राज्य सरकार द्वारा किया जा रहा है।
किसान साथियों, आज डॉक्टर लाल सिंह जी ने आपको GOPALAN VIBHAG की चल रही योजनाओं के बारे में बताया, गौ संवर्धन किस प्रकार से करें, इनका संरक्षण किस प्रकार से किया जाए, गौशाला के निर्माण के लिए आप किस प्रकार से अनुदान प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही साथ जो सबसे बड़ा मुद्दा है स्टे कैटल मैनेजमेंट का, उसके बारे में जानकारी दी। हम उम्मीद करते हैं कि आज का कार्यक्रम आपको बहुत पसंद आया होगा। डॉक्टर साहब आज कार्यक्रम में पधारे और हमारे किसान भाइयों को इतनी अच्छी अच्छी जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
किसान भाइयों, ये आपका अपना कार्यक्रम है। इस कार्यक्रम के माध्यम से हम हमेशा आपको खेती एवं खेती से जुड़े हुए सभी तत्वों के बारे में बताते हैं। आपको ये बताते हैं कि कौन सी फसल लगाने से आपको अच्छा उत्पादन मिलेगा और अच्छा मुनाफा होगा, या पशुपालन में आप किस तरह से अच्छा प्रबंधन करके आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। इस कार्यक्रम से जुड़ी हुई कोई समस्या या सुझाव आपके पास में हो तो आप हमें इस पते पर लिखकर भेज सकते हैं। इसके लिए हमारा पता है KRISHI DARSHAN, DD Rajasthan, Doordarshan केंद्र, झालाना डूंगरी, जयपुर, राजस्थान। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं KRISHI DARSHAN Jaipur at the rate Gmail dot com.
तो किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। फिर आपसे मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। जय किसान, जय राजस्थान, जय भारत।